captainamrindersingh को अपनी गद्दी से हाथ धोना पड़ेगा। सरकार नाम की चीज नहीं है, काले में दाल चल रही है, ठेके कैसे खुल सकते हैं? तो पास मिलेगा, अन्य पार्टी का है या अन्य कोई है तो पास नहीं मिलेगा। कोरोना जैसी बीमारी में बड़े हल्केपन से कांग्रेस ने पंजाब को लिया है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Arth Parkash Tv, संवाद दिनेश के साथ कार्यक्रम में आपका स्वागत है। आज स्टूडियो में जो खास मेहमान हमारे साथ उपस्थित हैं वो एक विद्यार्थी परिषद और संघ प्रचारक के रूप में अपना जीवन शुरू करने वाले ये महापुरुष आज 2015 से चंडीगढ़ और पंजाब में महामंत्री संगठन के रूप में अपनी सेवाएं आज दे रहे हैं। बताते चलें, महामंत्री संगठन के रूप में और इसी प्रभार पर कभी देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर भी अपनी सेवाएं दे चुके हैं। दिनेश कुमार जी का जीवन एक प्रचारक के रूप में और विद्यार्थी परिषद में एक कार्यकर्ता के रूप में शुरू हुआ। हाथरस से संबंध रखने वाले दिनेश कुमार जी आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। नमस्कार दिनेश कुमार जी, स्वागत है आपका।
नमस्कार
दिनेश जी, कोरोना महामारी में सबसे पहले आज हम शुरुआत प्रोग्राम की इसी से ही करेंगे कि कोरोना महामारी में जिस तरह से आज देश और पूरा विश्व जिस तरह से आज परेशान है, आपका इस महामारी को लेकर क्या कहना है?
कोरोना महामारी में जो मेरा कहना है कि ये वैश्विक बीमारी है और इसको समझना पड़ेगा कि ये आया कहाँ से। तो ये चाइना वायरस के रूप में हमारे बीच में विश्व के अंदर आया है। चाइना एक ऐसा देश है जहाँ बहुत पहले से कम्युनिज्म विचार रहा है और कम्युनिज्म विचार का ये रहना हमेशा से रहा है कि वो रक्त रंजित क्रांति में विश्वास करता है। कम्युनिज्म विचार रक्त रंजित क्रांति में विश्वास करने के कारण वो यही देखता है, एक तो उसकी विस्तारवादी नीति हमेशा से रही है और एक मानव के लिए जिसको संवेदनशीलता होनी चाहिए वो संवेदनशीलता दिखाई नहीं देती। उसके कारण वो वायरस वहाँ से तैयार हुआ और विस्तारवादी नीति के कारण वो अन्य देशों में पहुँचा है और अन्य देशों में पहुँच करके ऐसे राष्ट्र हैं जो राष्ट्र बड़े संपन्न थे, जिन राष्ट्रों के अंतर्गत अच्छी व्यवस्था है, अर्थव्यवस्था उनकी सॉलिड थी, वो राष्ट्र इस चाइना वायरस के शिकार हुए। अमेरिका है, इटली है, स्पेन है।
देखा जाए तो चाइना इसको छिपा रहा है कि उसमें कितनी मौतें हुई हैं और उससे ज़्यादा मौतें अन्य देशों में हुई हैं, जिस आधार पर वो वायरस हमारे देश में भी पहुंचा है। मैं बधाई देना चाहता हूं भारत के प्रधानमंत्री जी को, क्योंकि उनकी लंबी आयु हो, कि उन्होंने समय रहते हुए और देश के अंदर 22 मार्च को संपूर्ण लॉकडाउन, यानी संपूर्ण लॉकडाउन के साथ साथ पहले उन्होंने जनता कर्फ्यू का आह्वान किया और भारत की जनता ने उसको बड़े सिरोधार्य के साथ लिया और अक्षर से उसका अनुशासन के आधार पर पालन किया। और उसके बाद उन्होंने संपूर्ण देश के अंदर लॉकडाउन जो किया है उसका परिणाम है कि आज हम भारत के अंदर जिस तरीके से तीन लॉकडाउन के आधार पर चौथा लॉकडाउन आने वाला है, लेकिन जिस तरीके से अन्य देशों में महामारी का प्रभाव रहा है और इतनी मौतें हुई हैं, भारत इससे बहुत बच कर के रहा है। और ये कोरोना वायरस जो है ये भारत के अंदर भी निश्चित रूप से जो हमारे भारत के प्रधानमंत्री जी ने कहा है कि आत्मविश्वास और आत्मबल के आधार पर हम इससे संघर्ष करेंगे और निश्चित रूप से इसमें विजय प्राप्त करेंगे। कोरोना हारेगा और भारत जीतेगा।
दिनेश जी, अभी आपने कहा कि चाइना ने इसका जो है शुरुआत की है, ये कहीं ना कहीं बात अभी दो दिन पहले मुझे याद है कि केंद्रीय मंत्री और कद्दावर नेता हैं भाजपा के nitingadkari जी ने भी ये बात कही है कि भाई ये बात जो आई है चाइना से ये कोरोना निकला है, तो कहीं ना कहीं भारत सरकार अब इसकी आधिकारिक पुष्टि करने लगी है, जैसे अमेरिकी सरकार कहती आ रही है कि कोरोना जो है वो चीन की तरफ से ही मतलब विश्व को दिया गया है, क्योंकि आज आपने भी इस मंच पे ये कह दिया है।
इसमें दो प्रकार से सोचना पड़ेगा। एक ये वैज्ञानिक साइंटिस्ट के द्वारा ये तैयार होना, दूसरा होता है एक आपदा आना, जैसे हमारे यहाँ डेंगू आया, जैसे चेचक होती है, जैसे स्वाइन फ्लू आया, ये विभिन्न प्रकार से ऐसे आते हैं जो प्राकृतिक कभी-कभी बीमारी आती हैं, जो उनसे संघर्ष करना एक अलग विषय है।
जी। हैजा। जी।
लेकिन जो लेबोरेटरी में तैयार हुआ है और ये तैयार होकर के छोड़ा गया है, जिस तरीके से आया है, ये एक खतरनाक पहलू है। और इसमें इंगित होता है कि चाइना की जो नीति है, जो nitingadkari जी ने कहा है, मैं उसका निश्चित रूप से समर्थन करता हूं कि ये जो चाइना की नीति है ये मेंटली उस प्रकार का है कि विश्व के अंदर शांति नहीं रहे। अब विश्व पूरा का पूरा इस वायरस से परेशान है और कितनी बड़ी अर्थव्यवस्था चरमरा गई, कितना बड़ा नुकसान पूरे विश्व का हुआ है और भारत भी उसमें लगा हुआ है। तो इस आधार पे देखें तो निश्चित रूप से जो हमारे केंद्रीय मंत्री कह रहे हैं तो वो गलत नहीं कह रहे, और जो ट्रंप कह रहे हैं वो भी उसमें बहुत हद तक सत्य है कि चाइना ने अमेरिका को और स्पेन को, इटली को, इनको तो बहुत नुकसान पहुंचाया है, लेकिन विश्व के पटल पे देखें तो इसका दोषी चाइना माना जाएगा।
आपके पास प्रभार भारतीय जनता पार्टी महामंत्री संगठन के रूप में पंजाब और चंडीगढ़ का है। इसमें क्या जो कार्यकर्ता हैं सेवा भारती और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के, उनकी भी कार्यप्रणाली और उनके साथ भी कोई सामंजस्य बैठा के कोरोना की इस महामारी में कुछ लड़ाई लड़ने की कोई रणनीति तैयार की गई है?
भारत के अंदर कोरोना महामारी जब से प्रारंभ हुई, 23 मार्च को देखा जाए, 22 मार्च को, तो बड़ी कम संख्या में केस थे। पूरे देश के अंदर 700-800 केस थे। उसके बाद धीरे-धीरे केसों में वृद्धि हुई। तो जैसे प्रधानमंत्री जी का संबोधन हुआ और भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय जगत प्रकाश नड्डा जी ने आह्वान किया कि संपूर्ण देश के अंदर हमको सहायता करनी है, तो भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने पूरे देश के अंदर और चंडीगढ़ विशेषकर पंजाब, इनके अंदर जो काम किया है, मैं उनका बहुत बड़ा धन्यवाद देता हूं, बधाई के पात्र हैं वो।
जी।
चौहत्तर हजार, बासठ हजार, पिचहत्तर हजार प्रतिदिन भोजन पैकेट, लगभग पचास बावन किचन चला करके, लंगर चला करके पूरे चंडीगढ़ के अंदर जो 12-13 लाख संख्या है, उसमें भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने प्रतिदिन भोजन वितरण किया। वो प्रशासन के माध्यम से भी दिया और स्वयं जाकर के वितरण किया। और बड़ी मात्रा में जो राशन की किट्स हैं, जो गरीब लोग थे उनको उन्होंने देने का काम किया। और उसके साथ-साथ 1 लाख से ऊपर प्रतिदिन भोजन के पैकेट हमारे पंजाब के अंदर देने का काम किया। और आप कल्पना नहीं करेंगे कि 1.5 करोड़ से ऊपर पंजाब में भोजन पैकेट भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने ही वितरण किया है। और यहाँ भी 7.5 लाख से ऊपर भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने लगातार भोजन वितरण किया है। आज भी वो चल रही हैं, राशन का वितरण हुआ है। और उसके साथ-साथ हमारे देश के प्रधानमंत्री जी ने और भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने अपेक्षा की थी कि एक तो पीआर, पीएम केयर फंड में अधिक से अधिक कार्यकर्ताओं का पैसा जाना चाहिए। तो यहाँ एक कार्यकर्ता के जुम्मे 40 लोगों का, 40 व्यक्तियों का पैसा जमा कराएं, मिनिमम 100 रुपये, मैक्सिमम जितना करा सकते हैं।
जी।
तो बड़ी मात्रा में यहाँ के कार्यकर्ताओं ने भी वो पैसा जमा कराया पीएम केयर फंड में पंजाब में।
कार्यकर्ता की जब आप बात करें तो ये भाजपा कार्यकर्ता या राष्ट्रीय स्वयंसेवक के कार्य?
भाजपा कार्यकर्ता और विभिन्न संस्थाओं से जुड़े हुए लोगों ने भी कार्यकर्ताओं के कहने पर पैसा दिया है, जन समुदाय के लोगों ने। तो ये बहुत बड़ी राशि और बहुत बड़ा कार्यकर्ताओं की संख्या पंजाब और चंडीगढ़ के अंदर है जिन्होंने पीएम केयर फंड में पैसा दिया है। उसके बाद दूसरी अपेक्षा ये की थी हमारे देश के प्रधानमंत्री जी ने कि मास्क कवर, फेस कवर जो है ये अधिक से अधिक देने चाहिए, परिवारों में उसका निर्माण करना माताओं बहनों के द्वारा और उसको वितरण करना, फ्री ऑफ कॉस्ट उसको देने का काम भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने पंजाब और चंडीगढ़ में किया है। और उसके साथ साथ एक जो आरोग्य सेतु ऐप, तो आरोग्य सेतु ऐप को डाउनलोड कराने के लिए जो आह्वान किया था, तो ये भी बड़ी संख्या में पंजाब और चंडीगढ़ के अंदर हमारे कार्यकर्ताओं ने ऐप लागू किया है।
ऐप।
इसके साथ साथ अपेक्षा की थी कि जैसे कोरोना से युद्ध कर रहे हैं योद्धा, चाहे वो स्वच्छता कर्मचारी हैं, चाहे आपके डॉक्टर हैं, नर्स हैं, और चाहे वो पुलिस कर्मचारी हैं, प्रशासन के लोग हैं, बैंक और डाक कर्मचारी हैं, ये एक प्रकार से घर की चिंता न करते हुए, अपनी चिंता न करते हुए, इन पे हमले भी हो रहे हैं, लेकिन मौत के घाट उतर करके भी वो इतनी सेवा कर रहे हैं, तो उनका सम्मान होना चाहिए।
जी। पुलिसकर्मी हैं, डॉक्टर्स हैं।
तो भारतीय जनता पार्टी और सामाजिक संस्थाओं ने इसका भी काम किया है। इसके साथ साथ जुड़ी हुई संस्थाएं जो हैं, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ है, भारत सेवा भारती है और विभिन्न भारत विकास परिषद है, ऐसी संस्थाओं ने भी बहुत बड़ा काम ये पैसा दे करके, राशन दे करके, किट्स दे करके और भोजन पैकेट दे करके और लंगरों में सहायता करके काम किया है, वो भी बधाई के पात्र हैं।
मैं इसी में एक बात जोड़ना चाहूँगा कि अभी तीन दिन पहले मोदी जी ने कहा कि आत्मनिर्भर और स्वावलंबी बने, आप स्वदेशी अपनाएं, मोदी जी ने इस पर जोर दिया है। तो जैसे राष्ट्रीय स्वयंसेवक में जो अधिकतर अपनी संस्थाएं हैं, चाहे वो सेवा भारती है या सहकार भारती है, वो स्वावलंबन में शुरू से काम करती आई हैं और सेल्फ हेल्प ग्रुप के रूप में वहाँ पे बहुत से लेवल पे प्रोडक्शन होता है। तो क्या अब नई रणनीति के तहत भी अब संगठन जो है उधर उस दृष्टिकोण से देखेगा कि नया प्रोडक्शन उस तरह से स्वदेशी के तहत अपनाया जाए?
मैं ये कहना चाहूँगा कि ये तो बहुत पहले से हमारी चल रही है। स्वदेशी जागरण मंच है, सहकार भारती है, भारतीय मजदूर संघ है, ये संस्थाएं पहले से ही स्वदेशी की पक्षधर रही हैं। और भारतीय जनता पार्टी ने भी ये आह्वान किया है, नरेंद्र मोदी जी ने जो आह्वान किया है ये कम नहीं किया है, क्योंकि आपने देखा होगा कि सामान्य हमारी मार्केट पे अभी तक क्या है, चाइना का बहुत बड़ा कब्जा रहता था और चाइना यहाँ से अर्थ कमा करके अपने देश को ले जाता था।
जी।
हमने पहले भी आह्वान किया था, तो इस आधार पर चाइना ने यदि विश्व को अव्यवस्था दी है, विश्व को इस तरीके के संकट में डाला है, तो उसको भी चपत लगनी चाहिए। और निश्चित रूप से भारत समर्थ है। भारत पहले से ही बौद्धिक संपदा का, प्राकृतिक संपदा का, अर्थ संपदा का पहले से ही इस तरीके से संपन्न रहा है। हमारे यहाँ किसी भी प्रकार की कोई कमी नहीं है। प्रकृति ने दिल खोल करके भगवान ने हमको दिया है। इस आधार पे जो हमारे प्रधानमंत्री जी ने कहा है कि लोकल से वोकल बनाना और आत्मनिर्भर बनाना, और उन्होंने, मैं बधाई देना चाहता हूं कि 20 लाख करोड़ का जो पैकेज दिया है, अभी तक आपने ध्यान में आता होगा कि कांग्रेस की सत्तर सालों से सरकार क्या करती थी कि इतने अरब करोड़ रुपए खा गए, इतने खरब करोड़ रुपए खा गए, इतने भ्रष्टाचार हो गया, इतना लूटपाट हो गया, इतने उसने रख लिए। मनमोहन की सरकार में तो यही सिलसिला चलता रहता था। लेकिन ये सिलसिला अब प्रधानमंत्री मोदी जी के समय में पैकेज के रूप में आया है और ये देश के समाज के हित में आया है। गरीब को योजनाएं देना, उनको आवास की व्यवस्था देना, उनको भोजन की व्यवस्था देना, मनरेगा में देना, विभिन्न प्रकार के इंडस्ट्रियल में देना, सूक्ष्म, लघु और मीडियम, इन तीनों को जिस तरीके से उन्होंने अर्थ देने का और पैकेज देने का काम किया है, तो वास्तव में आज तक पिछली सरकारों ने किसी ने नहीं किया। और मोदी जी ने, मोदी जी का एक विज़न है। मैं बधाई देना चाहता हूं मोदी जी के कैबिनेट को कि पाँच साल पहले भी वो अपना कार्यकाल व्यतीत किया, किसी भी माई के लाल ने आज तक उन पर एक भ्रष्टाचार का आरोप नहीं लगाया किसी कैबिनेट मंत्री पर। और अब भी दूसरी पारी चल रही है। इतने बड़े संकट में किस तरीके से भारत को उभारने का काम कर रहे हैं, वो आत्मनिर्भर बनाने का काम कर रहे हैं, तो निश्चित रूप से आगे आने वाले समय में जो हम कहते हैं कि विश्व का गुरु भी बनेगा और सोने की चिड़िया के रूप में भारत है, हम उसको उसी रूप में देखते हैं जो कभी सोने की चिड़िया था। भारत निश्चित रूप से प्रगति के पथ पर जाएगा।
दिनेश जी, आपने कांग्रेस की बात करी, तो कोरोना के इस महामारी के संकट काल में पंजाब में कांग्रेस सरकार की भूमिका आप किस तरह देखते हैं?
पंजाब में कांग्रेस सरकार की भूमिका एक प्रकार से नगण्य है। कोरोना जैसी बीमारी में बड़े हल्केपन से कांग्रेस ने पंजाब को लिया है। आपको मैं उदाहरण देना चाहता हूं कि पंजाब की ढाई करोड़ लगभग पौने तीन करोड़ संख्या है और इस ढाई करोड़ संख्या में एक करोड़ बयालीस लाख के लिए राशन अप्रैल के महीने में हमारे देश के प्रधानमंत्री जी ने और रामविलास पासवान जी ने उसको दे दिया, लेकिन उन्होंने उस राशन को वितरण नहीं किया। और भारतीय जनता पार्टी को एक दिन एक मई को भूख हड़ताल करनी पड़ी, उपवास रखना पड़ा, तब उन्होंने उस दिन से वो बांटना शुरू किया। एक परसेंट अभी राशन जो आया था उसमें से वितरण हुआ है, नंबर एक। नंबर दूसरी बात, उन्होंने किन को दिया राशन? अपने मंत्रियों को दिया, विधायकों को दिया और कांग्रेस के कार्यकर्ताओं को दिया। यहाँ तक कि पार्षद ऐसे पाए गए अमृतसर, लुधियाना और जलंधर में कि वो मार्केट में उसको बेचते हुए, यानी जो राशन आया, जो सहायता आई, उसका कांग्रेसीकरण उन्होंने किया।
उसका उन्होंने
दूसरा क्या है कि अन्य देश के अंदर राज्यों में देखा जाए तो सबने पहले से क्वारंटाइन सेंटर की व्यवस्थाएं की थी, किट्स खरीदने की व्यवस्थाएं की थी, विभिन्न प्रकार से टेस्टिंग की व्यवस्थाएं की थी।
पंजाब के अंदर स्वास्थ्य मंत्री अपने घर में बैठे रहे और घर के ऊपर ये लगा दिया कि हम मिलने का समय नहीं है, हम किसी से नहीं मिलेंगे, और वो कहीं नहीं गए। यानी स्वास्थ्य विभाग डगमगा गया, कोई डॉक्टरों की व्यवस्था नहीं थी, कोई क्वारंटाइन की व्यवस्था नहीं थी, कोई हॉस्पिटलों की अच्छी व्यवस्था नहीं थी। यहाँ तक कि बड़ी मात्रा में हमारे नांदेड़ साहब से जो श्रद्धालु आए, तो कांग्रेस आरोप लगा रही है कि ये महाराष्ट्र के उनको इसका टेस्टिंग करके भेजना चाहिए था।
जी।
महाराष्ट्र को तो भेजना चाहिए था, लेकिन जहां जिस राज्य में एंट्री कर रहे हैं वहां नहीं टेस्टिंग होनी चाहिए थी क्या? वहां नहीं क्वारंटाइन करना चाहिए था? हिमाचल मॉडल ने, प्रधानमंत्री ने हिमाचल मॉडल का उल्लेख किया, तो हिमाचल में क्वारंटाइन यानी सीमा पर, बॉर्डर पर ही कर दिया गया लोगों का जो बाहर से आ रहे हैं। लेकिन पंजाब में वो घर चले गए, घर से उठा करके उनको ला रहे हैं कि आपकी टेस्टिंग करेंगे। तो स्वास्थ्य विभाग बिल्कुल फ्लॉप हो गया, उन्होंने किसी भी प्रकार की कोई टेस्टिंग नहीं की। इसके साथ साथ क्या किया, किसानों का पास देने पे कांग्रेसी है तो पास मिलेगा, अन्य पार्टी का है या अन्य कोई है तो पास नहीं मिलेगा, तो किसानों की कोई सुविधा नहीं। और इसके साथ साथ जो ठीक ढंग से न्याय होना चाहिए जनता के सेना में,
मतलब कहीं ना कहीं आप कह रहे हैं कि केंद्र सरकार और पंजाब की जो राज्य सरकार है उसमें सामंजस्य की कमी रही या राजनीतिकरण किया गया?
सामंजस्य नहीं। उन्होंने पैसा भी दिया, जनधन में खातों में चला गया, वो तो चला गया, लेकिन पंजाब के उद्योग धंधे चलने चाहिए, पंजाब का हौजरी चलना चाहिए, पंजाब की फैक्ट्रियां चलनी चाहिए, उसमें उनको चिंता नहीं थी।
जी।
उनको चिंता थी कि पंजाब में ठेके कैसे खुल सकते हैं, शराब की दुकान कैसे खुल सकती है। इस आधार में captainamrindersingh जी ने केंद्र से हमको अनुमति मिलनी चाहिए कि हम शराब की दुकानें, शराब की घर घर डिलीवरी करने की योजना बना दी उन्होंने, और उन्हीं के मंत्रियों ने और घरों घर वालों मंत्रियों की पत्नियों ने उसका विरोध किया। और इसके आधार पर चीफ सेक्रेटरी और कांग्रेस के विभिन्न विधायक मंत्री आपस में इस तरीके से भिड़े, उसमें बहुत बड़ा घपला हुआ है। यानी जो राशन आया उसमें घपला, जो राशि आ रही है उसमें घपला, और वर्तमान में जो सेक्रेटरी और इनमें द्वंद्व चल रहा है पंजाब के अंदर, तो निश्चित रूप से इसमें आगे आने समय में कोई ना कोई बड़ा मामला दाल, यानी दाल में काला कहते हैं, या तो काले में दाल चल रही है, इस तरीके का वातावरण दिखाई देता है।
इसी परिप्रेक्ष्य में जाते जाते एक आखिरी सवाल, काफ़ी संगठन में हमने देखा पंजाब और चंडीगढ़ में आपने चेंजेस किए हैं, कार्यकारिणी में काफ़ी प्रदेश अध्यक्ष से लेकर और नीचे तक काफ़ी चेंज हुए हैं, तो कहीं ना कहीं इसका इम्पैक्ट या ये सब 2022 की रणनीति के तहत किया जा रहा है?
2022 को मैं देखता हूं कि कांग्रेस का पिछला पाँच साल जैसा रहा है तो वो सरकार नाम की चीज़ नहीं है पंजाब के अंदर, और निश्चित रूप से आगे आने वाले समय में भारतीय जनता पार्टी और जब भी जो भी संगठन है वो विकल्प के रूप में पंजाब में बनेगी। और जिस तरीके से हम काम कर रहे हैं, हमने तीन सौ इकहत्तर मंडलों में काम किया है। पूरे मंडल के कार्यकर्ता तेईस हजार हमारे बूथ हैं, उन बूथों के कार्यकर्ता हमने लगाए, संगठन तंत्र, संगठनात्मक तंत्र हमने खड़ा किया है। प्रत्येक जिले में तैंतीस हमने जिले बनाए हैं और बाईस सरकारी जिले हैं, पूरे कार्यकर्ता लगे हुए हैं। और जिस तरीके से सेवा के रूप में काम किया है, आगे आने वाले समय में कांग्रेस की जो स्थिति है, अभी कर्मचारी लोग जा रहे हैं अपने घरों को, लेबर जा रही है, लेकिन उन्होंने लेबर और कर्मचारी जा रहे हैं तो भटिंडा रेलवे स्टेशन पर वहाँ के विधायक बडिग, उन्होंने बैनर लगाया और वहाँ पर्चे बांटना शुरू किया और माइक से अनाउंसमेंट किया।
राजा वड़िंग की बात कर रहे हैं।
राजा बडिग, उन्होंने ये कहा कि ये soniagandhi इसका पेमेंट कर रही हैं, जबकि कर्मचारियों ने पैसा दिया और सरकार, केंद्र की सरकार उसका चिंता कर रही है। वो वहाँ, वहाँ के सीआरपीएफ के जवानों ने उसका बैनर फाड़ा और उनको वहाँ से भगाया, दौड़ाया, उन पर केस दर्ज भी किया है। हमारे कार्यकर्ताओं ने मांग की केस दर्ज होना चाहिए।
ऐसा ही कुछ मामला शायद पिछले दिनों चंडीगढ़ में भी ऐसा वाकया हुआ था जहां
तो, तो चंडीगढ़ में भी इस तरीके का कांग्रेस कर रही है। तो निश्चित रूप से ये कांग्रेस जो है अब वो अपाहिज हो गई है और इनके पास कोई व्यवस्था नहीं है, इनके पास कोई आगे की प्लानिंग भी नहीं है। और पंजाब के अंदर मैं देखता हूं कि आगे आने वाला समय बाईस का निश्चित रूप से पंजाब की जनता करारा जवाब कांग्रेस को देगी और उसको captainamrindersingh को अपनी गद्दी से हाथ धोना पड़ेगा।
Arth Parkash Tv के माध्यम से आप दर्शकों से कुछ सुझाव साझा करना चाहेंगे?
बहुत अच्छा है अर्थ प्रकाश जी, अर्थ प्रकाश के माध्यम से आप सब लोग जो करते रहते हैं, कोरोना के समय में भी अच्छी न्यूज़, अच्छा समाचार और सेवा के रूप में मैं आप सब लोगों को शुभकामनाएं देता हूं। निश्चित रूप से आगे आने वाले समय में भी सबका मार्गदर्शन, सबको दिशा, अच्छी दिशा सबको मिलती रहे, ऐसी आप सब लोगों से अपेक्षा करता हूं। धन्यवाद।
Thank, thank you Dinesh ji. आप थे हमारे साथ चंडीगढ़ और पंजाब के महामंत्री दिनेश कुमार जी। संवाद दिनेश के साथ में फिर से मुलाकात होगी ऐसे ही किसी महानुभाव के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।
ताज़ा अपडेट्स के लिए Arth Parkash TV को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।